स्वागत आपका अपने चानल दी हाई फस्टेडी में तो बहुत सारे बच्चों की क्वैरिज थी इग्नू से रिलेटेड जिसमें वो जाना चाहते थे कि हम अपना एक्जाम सेंटर चेंज कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं जैसे कि पता हैं सब कोई अगस्तमी एक्जाम से हैं अब वो दूसरी से सीटीज में है तो उसके लिए इग्नो ने एक ओफिशिल नोटिफिकेशन निकाल दिया है तो आते हैं मैं अब दिखाता हूँ आपको किस तरह से आप उसको देख सकते हैं किस तरह से आप अपना अपना एक्जाम सेंटर चेंज करने के लिए अप्लाई था 2021 का जो अब अगस्त में होना है उसके लिए जिन भी बच्चों ने एक्जाम फॉर्म भरा हुआ है उसके चेंज करने का लिंक आ चुका है तो इस लिंक पर क्लिक करना है क्लिक करते ही एक ऐसा विंडो खुल के आएगा यहां लिखा है वेलकम तुजार वेलकम टू स्ट के लिए क्या कर डिटिल से ही है उससे पहले इन्होंने आप एक नोट दिया हुआ है नोट में बताया हुआ है क्या चीज़े पॉसिबल है और क्या नहीं है तो देखे लिखा है फिर्स नोट में फिर्स पॉइंट है इनका रिक्वेस्ट फॉर चेंज ऑफ एक्जाम नेशे को चेंज नहीं कर सकते हैं अगर आप दूसरे सिटी में अगर चेंज करना चाहते हैं तो वह होगा सेकंड पॉइंट क्या हो रहे हैं ऑनलाइन सब्मिशन ऑफ एक्जामिशन फॉर्म चेंज रिक्वेस्ट विल अवेलेबल अवेलेबल फ्रॉम 23 जुलाई 2021 तू 26 जुलाई यह लिंक वर्क करेगा इसके बाद आप कोई भी रिक्वेस्ट एक्जाम सेंटर चेंज की नहीं डाल सकते हो ओके थर्ड पॉइंट आगया हमारा चेंज ऑफ एक्जामिशन सेंटर विदिन इग्नो रिजनल सेंटर जम्मू इस नॉट अलाउट इस मीन कि जो उन भी चेंज करने के लिए ओके अब थर्ड आता है या कोई भी मतलब बाहर से भी इग्नो जम्मू सेंटर में नहीं डाल सकता है आगे फॉर पॉइंट हमारा चेंज ऑफ एक्जामिशन सेंटर जम्मू शिर्नगर वालों के लिए भी नॉट अलाउट है ओके मतले जम्मू और शि चेंज फर्तर मतलब अगर आपने चेंज करना है तो एक ही बार चेंज के लिए रिक्वेस्ट जाएगी आप सोचें कि अभी आप चेंज करते कल आपका मूड करें कहीं और डालना है तो वह पॉसिबल नहीं है दुबारा आपको आप्शन नहीं दिया जाएगा नो अधर मो आपने नहीं होगा समझा गया आपको यहां पर आपने अपना इंडॉल्मेंट नमबर डालना है प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करना है डेट ऑब बर्त आलनी है और सिक्यर्टी कोड जो नीचे चीए है सब्मिट करना सब्मिट करते ही आपकी प्रीवेस डीटेल्स शो करेगा आपके इंडॉल्मेट नमबर नाम डेटो बर्त वहाँ पर शो करेगा और जो आपने प्रीवेस सेंटर बढ़ा हुआ है और जितने सब्जेक्ट का एक्जाम शिर्प फॉर्म फिलब किया हुआ है वो शो करेगा और नेक्स अ मरलब जो आपने अब करना चाहते हैं को option देगा वहाँ पर चूज करेंगे कोई फीस नहीं लगेगी कोई चार्ज नहीं लगेगा और आपका जो उसके बाद आप अपना चेंज कर लो एक बात और फर्स और सेकंड यह वालों के तो वही अपना यह चेंज कर लें और अगर हां जिनके एक्जाम नहीं भी हुए अगर वह भी अपना चेंज करना चाते तो कर सकते हैं क्योंकर इन फ्यूचर वह जैसे कि अगर एक्जाम दिसंबर में पॉस्ट पॉन होते हैं तो वह बच्चे दिसंबर के लिए उनका पहले ही आप्टमेटिकली एक्जाम करें थैंक यू